Assalamualaikum my dear students मैं तौसीव सर हूँ आपका SST teacher I hope आप सब ठीक होंगे आज हम स्टार्ट करने जा रहा है Unit First का Chapter No.1 History से What, Where, How and When Students History हमें past के बारे में बताती है हमारी जो गुजरा हुआ कल होता है उसके बारे में हमें history बताती है So let us start जो इसमें character है रशीदा वो निवस पेपर पढ़ रही होती है उसकी नजर अचानक से suddenly एक निवस हैडलाइन पर पढ़ती है 100 years ago याने 1000 साल पहले तो वो imagine करती है कि 1000 साल पहले क्या होती थी जिन लगी अब हम find out करेंगे कि क्या होता है देखिए अगर हम कल for example radio, newspaper, television देखते हैं तो हम remember होता है बट जो last year, 1000, long long ago हुआ होता है वो तो हमें याद नहीं रहता है ना So हम कैसे अपने past को किस तरह देखें बहुत सारी चीज़े होती है जिससे हम अपने past को find out कर सकते है जैसे पुरानी जमाने के लोग इसको search कैसे किया जाता है यानि historians इस चीज़ को कैसे बताते है पुरानी जमाने में लोग क्या खाते थे किस तरह के कबड़े पहनते थे और उनके घर कैसे होते थे जिनमें वो रहते थे और find out करते थे lives of hunters यानि hunters होते हैं जो शिकार करते हैं उनकी जिन्दगी कैसे हुआ करती थी herders जो बेड़ बकरिया पालते थे farmers जो होते हैं rulers जो होते हैं rule जो करते हैं हकूमत और merchants, businessmen जैसे लोहर, सोनार, priesters जैसे पंडित वगेरा crafts person जो crafts बना दे, artists, musicians and scientists इन सब की जिन्दगी के बारे में हमें past मलब बोलता है कि उनकी जिन्दगी कैसे तब थी, इन लोगों की जिन्दगी कैसे past history में थी तो बच्चे क्या games खिलते थे, stories क्या सुनते थे और ये सब चीजे हमें, ये सब, ये सारी जो history है, वो हमें find out करनी है पहले हम find out करेंगे कि लोग जब रहते थे, उनकी जिन्दगी कैसे, वो अपनी जिन्दगी को कैसे बसर करते थे लोग जो आम तोर mostly, वो secular gatherers थे, यानि gatherer gather होता है, इकठा करना जमा करना, यानि वो food gatherers थे, खाना बदोश लोग थे, एक जग़ से दूसरी जग़ जाते थे, उनको कोई जरिया नहीं था, कि उनको पता नहीं था कि food को यानि cooking कैसे की जाती है तो उन्होंने आइस्ता आइस्ता ये सब सीखा करना है, कि मतलब जो पहले जमाने में ये जो river था, जैसे नर्मदा रिवर जो यहां पे location है उसकी पहले cities जो है, first flourish नर्मदा पे ही हुई है, 4700 years ago, flourish हुई है उसके बाद, 2500 years means, उसके बाद, जो गंगा है गंगा यहां पे है, ये locate होता है गंगा ये river है, इस पे location उसके बाद 2500 years ago यहां पे develop हो गई है यानि, लोग तब क्या करते थे, banks of rivers, नदी के किनारों पे रहते थे ताकि उनको अच्छा crop मिल सकी, वो crops को उगा सके, उन्होंने सीखा फिर crops को कैसे उगाया जाता है और लोगों को अब food gather से लोग तब food gather करते थे उनको पता था कि मतलब जो हमें surroundings में हमारे पास forests है वो वहां से collect fruits करते थे और ताकि वो अपना food produce कर सकी, वो जानवरों को भी hunt करते थे, उनको मारते थे और खाते थे लोग ज्यादा तर in banks of rivers पे रहते थे जो मैंने आपको अभी बताया नारमदा river जो क्यों रहते थे क्योंकि वहां का जो ये जो रिवर की मालब पानी का बहाव था वहां पे ताकि वो उन banks पे अपने crops भी उगा सकी और उन्होंने सीखा एक नया तरीका food कैसे produce किया जाता है क्योंकि वो लोग जानते थे कि ये forest wealth है इन plants में हमारे पास जो भी हमें मिलता है इनी plants से मिलेगा चाहे roots वो collect करते थे fruits करते थे collect ताकि वो अपना जिन्दगी का बसर कर सके खा पी सके इसके बाद हमें सुलेमान और किर्थार हिल्स है ये सुलेमान है और ये किर्थार हिल्स है जो आज कल पाकिस्तान साइड से नौर्थ वेस्ट इंडिया मतलब हम इसको पहले बोलते थे आज ये पाकिस्तान की तरफ है ये साइड ये पाकिस्तान है आज नौर्थ वेस्ट साइड से हमें तो सबसे पहले ये जो एरिया है इस एरिया में ही वुमेन जो पहले इनसान ने मैन एंड वुमेन ने पहली बार begin to grow crops such as wheat and barely 8,000 years ago इनसान ने पहली बार crops इसी एरिया में इनी hills में किर्थार एं सुलैमान हिल्स पही नौर्थ वेस्ट साइड पही crops उगाना सीखा wheat और barely 8,000 years ago और जो ये बाक जो people थे उन्होंने रेरिंग की मतलब पालना स्टार्ट किया sheep, goat और cattle ये जो मावेशी होते थे उनके पास जो villages में रहते थे लोग उन्होंने सीखा कि कैसे हम बेड़ बक्रियों को पाले यानि रेरिंग कैसे करे उनको मतलब ये domesticate कैसे करे इसके बाद जो ये जो रेरिंग हुई ये गैरो हिल्स में है यहाँ पे गैरो हिल्स है जो मैं आपको ये map दिखा रहा हूँ इसमें गैरो हिल्स भी आपको मैं दिखा रहा हूँ locate हो रहा है यहां पे तो ये नॉर्थ इस्ट एंड विंडियाज इन सेंटरल इंडिया में ये जो है ये ये वापस जाता है विंडियाज इन्स ये जो सेंटरल अइरिया है इंडिया का यहां से इस area में जो है यह agriculture पहली बार develop हो गया यानि इन गैरो hills और जो हमारे पास है विंडिया विंडिया है नौर्थ एस्ट का जो portion है इंडिया का तो agriculture सबसे पहले यहां पे develop हो गया यह वो places हैं जहां rice पहली बार grow हो गई नौर्थ विंडिया यह जो विंडिया है मैं जो है राइस वहां पे ग्रोव किया गया इसके बाद यह जो इंडस रिवर है इंडस यह जो इंडस रिवर यहां से बहता है इंडस का रिवर जो है इंडिया में यहां से बहता है और वो छोटी छोटी ट्रिब्यूटरीज होती है जो बड़ा रिवर यानि ट्रिब्यूटरी हो गई इन्हीं जगाओं पे Tributaries का ये भी meaning है कि मतलब जो ये छोटी छोटी रिवर जैसे जहलियम, चेनाब, रावी ये जो इंडस रिवर है ये जो छोटी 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 रिवर ये इसी में मिल गए इसी में ये जो इसकी Tributaries है इंडस रिवर की तो फ्लोरिश हो गई, जानि सिटीज बनने लगी पहली बार नर्मदा पे सबसे पहली सिटीज बननी लग गई 4,700 एगो फ्लोरिश हो गई इनके किनारों पे इसके बार लेटर ओन गंगा पे सिटीज डेवलाप होने लगी 2500, 2500 एगो और इसकी ट्रिब्यूटरिस पे सी कोस्ट सके अलॉंग यानि यह जो लोगों की जिन्दगी है वो फिर बादल गई या लोग लोगों ने सीखा कि हमें कैसे रहना है, क्रॉपस को कैसे ग्रो करना है हमारी तर्ज जिन्दगी हमें कैसे गुजारनी है और उन्होंने आइस्ता आइस्ता डंग सीखा जिन्दगी गुजारने का स्टूडेंट्स, आइ होप आपको समझ आया होगा मुझे उमीद है आइ होप आज के लिए इतना ही काल में एक और नया टॉपिक इसके कांटिनू करूँगा अल्ला हाफिज